नेक्स्ट टॉपिक है METAMORPHOSIS IN AMPHIBIANS. मेटामॉर्फोसिस क्या होता है? लार्वा का अपनी अडल्ट स्टेज में डेवलप होना ही मेटामॉर्फोसिस होता है। इस डेवलपमेंट सीरीज़ में लार्वा, लार्वा में स्ट्रक्चरल चेंजेस होते हैं, फिजियोलॉजिकल चेंजेस होते हैं, बायोकेमिकल चेंजेस होते हैं और बिहेवियरल चेंजेस होते हैं और इन चेंजेस के थ्रू लार्वा अडल्ट में डेवलप होता है और इसी को ही मेटामॉर्फोसिस बोलते हैं। और ये जो डेवलपमेंट होता है वो सेल की ग्रोथ और सेल की डिफ्रेंसिएशन होने से होता है। फ्रॉग के मेटामॉर्फोसिस की बात करें तो एक फ्रेश, फ्रेशली हैच टैडपोल लार्वा होता है, वो लिम्बलेस होता है, उसमें लिम्ब नहीं होते हैं, उसका हेड ओवॉइड होता है, ट्रंक शॉर्ट होता है, टेल स्लेंडर होती है, एनस प्रेजेंट होता है, उसमें एडेसिव सकर्स प्रेजेंट होते हैं जो उसको अटैच करके रखते हैं वीड से, माउथ एब्सेंट होता है, उसमें जो यॉक प्रेजेंट होता है उससे वो न्यूट्रिशन लेता है। ये अपन बात कर रहे हैं फ्रेशली हैच टैडपोल लार्वा। और उसमें जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन होते हैं वो एक्सटर्नल गिल्स होते हैं और थोड़े दिनों के बाद में उसमें माउथ भी डेवलप होता है और उसके माउथ में हॉर्नी जोस होते हैं जिससे वो वीड को टीयर कर सके। बा-, उसके बाद में जो टेल होती है, टेल में डोर्सल और वेंट्रल फिन प्रेजेंट होते हैं और उसकी एलिमेंट्री कैनाल एलोंगेटेड होती है और स्पाइरल होती है, क्योंकि वो एक्वेटिक वीड को इंजेस्ट करता है इसलिए उसकी एलिमेंट्री कैनाल कैसी होती है, लंबी होती है और स्पाइरल होती है। टैडपोल लार्वा का फर्दर डेवलपमेंट होता है तो उसमें जो एक्सटर्नल गिल डेवलप हुए थे वो डिसअपियर हो जाते हैं और उसकी जगह इंटरनल गिल का फॉर्मेशन हो जाता है और इंटरनल गिल ओपरकुलम से कवर्ड होते हैं और जो फेरिंग्स होता है वो परफोरेटेड होता है गिल स्लिट से। टैडपोल लार्वा से जब टोड का फॉर्मेशन होता है तो जो एक फ्रेशली फॉर्म टोड होता है उसकी टेल एब्जॉर्ब हो जाती है और जो टोड है वो एक्वेटिक हैबिटेट को छोड़ के टेरेस्ट्रियल होता है, लैंड पे आ जाता है और उसका माउथ वाइडर हो जाता है। उसके जो हॉर्नी जो थे वो रिप्लेस हो जाते हैं बोनी जो से और उसका जो फीडिंग बिहेवियर था वो पहले क्या था, हर्बीवोरस था और अब क्या हो जाता है, वो कार्निवोरस हो जाता है, इंसेक्ट्स पे फीड करता है। और उसकी जो एलिमेंट्री कैनाल पहले लंबी थी वो अब क्या हो जाती है, शॉर्ट हो जाती है और पहले स्पाइरल थी वो अब क्या हो जाती है, लेस कॉइल्ड हो जाती है। मेटामॉर्फोसिस के दौरान इकोलॉजिकल चेंजेस होते हैं, उनकी बात करते हैं। जो लार्वा होता है वो एक्वेटिक होता है और एडल्ट जो होता है वो टेरेस्ट्रियल होता है। एन्यूरेंस की बात करें तो एन्यूरेंस जैसे फ्रॉग और टोड, उनका लार्वा क्या होता है, हर्बीवोरस होता है और अडल्ट कार्निवोरस होता है। लार्वा में हॉर्नी टीथ प्रेजेंट होते हैं और जो अडल्ट होता है उसमें हॉर्नी टीथ की जगह कहाँ क्या, जो हॉर्नी टीथ होते हैं वो शेड आउट हो, हो जाते हैं और यहाँ पे जो हॉर्नी जो होती है उसकी जगह बोनी जो आ जाती है और उनका जो अडल्ट होता है वो और ज़्यादा एक्टिव हो जाता है और स्विफ्ट मूविंग होता है, जिसमें प्रेइंग हैबिट डेवलप हो जाती है जो इंसेक्ट पे फीड करता है। और यूरोडेल्स की बात करें जैसे सेलेमेंडर, इनमें जो लार्वा होता है वो कार्निवोरस होता है और अडल्ट भी क्या होता है, कार्निवोरस होता है, मतलब इनके फीडिंग बिहेवियर में कोई चेंज नहीं आता। और एन्यूरेंस की बात करें तो एन्यूरेंस में लार्वा हर्बीवोरस होगा और अडल्ट क्या होगा, कार्निवोरस होगा।
मेटामॉर्फोसिस के दौरान होने वाले एनाटॉमिकल चेंजेस की बात करें तो इसमें सबसे पहले होते हैं रिग्रेसिव या रेट्रोग्रेसिव चेंजेस। ये क्या होते हैं? ऐसे लार्वल स्ट्रक्चर जिनकी ज़रूरत अडल्ट में नहीं होती, वो ग्रेजुअली रिड्यूस हो जाते हैं और फाइनली डिसअपियर हो जाते हैं, धीरे धीरे रिड्यूस होके फाइनली डिसअपियर हो जाते हैं। जैसे जो वेंट्रल सकर्स होते हैं, एक्सटर्नल गिल्स होते हैं, लार्वल की जो टेल होती है और फिन के फोल्ड्स होते हैं वो रीअब्जॉर्ब हो जाते हैं और जो यहाँ पे लार्वा की जो टेल होती है वो रीअब्जॉर्ब हो जाती है ऑटोलाइसिस से, सुसाइड से, और जो गिल क्लेफ्ट्स हो जाते हैं वो क्लोज हो जाते हैं, पेरीब्रैंकियल कैविटीज़ डिसअपियर हो जाती हैं, हॉर्नी टीथ और हॉर्नी जो वो शेड आउट हो जाते हैं और माउथ का जो शेप होता है वो भी चेंज हो जाता है। कुछ ब्लड वेसल होती हैं वो रिड्यूस हो जाती है, एलिमेंट्री कैनाल की लेंथ कम हो जाती है, लेटरल लाइन और लेटरल लाइन ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं, जो सेंसरी ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं स्किन पे, वो धीरे धीरे रीअब्जॉर्ब हो जाते हैं और क्लोएकल ट्यूब होती है वो रिड्यूस हो जाती है, ओपरकुलम और स्पायरेकल जो प्रेजेंट होते हैं वो डिसअपियर हो जाते हैं। तो मेटामॉर्फोसिस के दौरान ये एनाटॉमिकल चेंजेस होते हैं। ये क्या होते हैं? रिग्रेसिव या रेट्रोग्रेसिव चेंजेस होते हैं। ये क्या होते हैं? ऐसे लार्वल स्ट्रक्चर जो जिनकी ज़रूरत अडल्ट में नहीं होती वो ग्रेजुअली रिड्यूस हो जाते हैं और फाइनली डिसअपियर हो जाते हैं। प्रोग्रेसिव चेंजेस होते हैं। ये ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं जो लार्वा में लेस डेवलप्ड होते हैं और अडल्ट में इनका डेवलपमेंट और ज़्यादा हो जाता है। जैसे फोर लिम्स का डेवलपमेंट होता है और जो हाइंड हाइंड लिम्स होते हैं उनकी साइज़ इंक्रीज़ हो जाती है। गिल आर्च होते हैं वो मॉडिफाइड हो जाते हैं हायोड अपरेटस में, मिडिल ईयर डेवलप होता है और उसके साथ साथ टिम्पेनिक मेम्ब्रेन भी डेवलप होती है। और यहाँ पे जो आइज़ होती हैं वो लेटरल साइड में प्रेजेंट होती हैं, अब वो हेड के एपेक्स पे आ जाती हैं। आई लिड आईलिड का डेवलपमेंट हो जाता है और निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन का भी डेवलपमेंट हो जाता है और जो टंग होती है वो और ज़्यादा लंबी हो जाती है और फ्लेक्सिबल हो जाती है। स्ट्रक्चर में रीमॉडलिंग होती है, जो ऑलरेडी स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं उनका मॉडिफिकेशन हो जाता है। जैसे जो स्किन होती है वो और ज़्यादा थिक हो जाती है और ग्लैंडुलर हो जाती है, उसमें म्यूकस और सीरस ग्लैंड का डेवलपमेंट हो जाता है, केराटिनाइज्ड हो जाती है और पिगमेंटेड हो जाती है। जो इंटेस्टाइन होता है वो शॉर्टर हो जाता है, जो ब्रेन होता है वो हाईली डिफ्रेंशिएट हो जाता है, डेवलप हो जाता है। लीवर होता है वो और ज़्यादा अनलार्ज हो जाता है और यहाँ पे टू चैम्बर्ड हार्ट से थ्री चैम्बर्ड हार्ट का डेवलपमेंट हो जाता है। प्रोनेफ्रॉन से मीजोनेफ्रॉन का डेवलपमेंट होता है। लार्वा में प्रोनेफ्रॉन प्रेजेंट होते हैं, अडल्ट में मीजोनेफ्रॉन प्रेजेंट होता है। लार्वा में टू चैम्बर्ड हार्ट होता है और अडल्ट में थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है। पल्मोनरी रेस्पिरेशन का और ज़्यादा डेवलपमेंट हो जाता है। यहाँ पे माउथ पहले लार्वा में राउंड होता है और वो अब क्रिसेंट्रिक शेप का हो जाता है। नेक्स्ट मेटामॉर्फोसिस के दौरान फिजियोलॉजिकल और बायोकेमिकल चेंजेस होते हैं, उनकी बात करते हैं। जो लार्वा होता है वो अमोनिया को एक्सक्रीट करता है क्योंकि वो एक्वेटिक होता है, और जो अडल्ट होता है वो टेरेस्ट्रियल मोड मोड पे रहता है तो यूरिया एक्सक्रीट करता है। और यूरिया एक्सक्रीट करने के लिए लीवर में यूरिया का सिंथेसिस होता है ऑर्निथिन साइकिल के थ्रू, इसलिए लीवर में ऑर्निथिन साइकिल के लिए जो एंजाइम रिक्वायर्ड होते हैं उनका फॉर्मेशन होता है।
लिप, और लिपिड का सिंथेसिस होता है लीवर में, कार-, कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म इंक्रीज हो जाता है और जो पोरफाइरोप्सिन प्रेजेंट होता है वो कन्वर्ट हो जाता है अडल्ट में रोडोप्सिन में, और जो सीरम में एल्बुमिन और प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं वो उनका कंसंट्रेशन इंक्रीज हो जाता है। हीमोग्लोबिन की बात करें तो हीमोग्लोबिन का यहाँ पे सिंथेसिस इंक्रीज हो जाता है और जो अडल्ट में हीमोग्लोबिन होता है उसमें ऑक्सीजन रिलीजिंग कैपेसिटी ज़्यादा होती है और उसमें बाइंडिंग जो कैपेसिटी, बाइंडिंग एफिनिटी होती है ऑक्सीजन के प्रति वो क्या होती है, कम होती है। और लार्वल हीमोग्लोबिन की बात करें तो उसमें उल्टा होता है, उसमें ऑक्सीजन की जो बाइंडिंग एफिनिटी होती है वो ज़्यादा होती है और ऑक्सीजन की रिलीजिंग कैपेसिटी होती है वो कम होती है और अडल्ट में इसका ऑपोजिट होता है। डाइजेस्टिव एंजाइम्स का भी डेवलपमेंट होता है और जो एल्कलाइन फॉस्फेट, फॉस्फेटेज और हाइड्रोलेज है उनकी अमाउंट कम हो जाती है और पेनक्रियास इंसुलिन का सिक्रेशन स्टार्ट कर देता है। नेक्स्ट मेटामॉर्फोसिस का हार्मोनल कंट्रोल देखते हैं। जो एनवायरमेंटल क्यूज़ होते हैं जैसे न्यूट्रिशन, टेम्परेचर, लाइट, इनकी वजह से हाइपोथैलेमस स्टिमुलेट होता है और high-, hypothalamus thyroid releasing factor को सीक्रेट करता है और ये एंटीरियर पिट्यूटरी को स्टिमुलेट करते हैं और anti-, anterior pituitary thyroid stimulating hormone को सीक्रेट करती है और thyroid stimulating hormone T three और टी फोर का सिक्रेशन करते हैं। इसके टी एस एच के साथ साथ एंटीरियर पिट्यूटरी प्रोलैक्टिन का भी सिक्रेशन करती हैं। तो यहाँ पे दो हार्मोन होते हैं जो मेटामॉर्फोसिस को कंट्रोल करते हैं। टी थ्री और टी फोर होते हैं वो तो मेटामॉर्फोसिस को प्रमोट करते हैं और जो यहाँ पे प्रोलैक्टिन होता है वो मो-, मेटामॉर्फोसिस को इनहिबिट करता है। तो मेटामॉर्फोसिस इनहिबिटिंग हार्मोन कौन सा है? प्रोलैक्टिन है। और मेटामॉर्फोसिस एक्टिवेटिंग हार्मोन या फिर प्रमोटिंग हार्मोन क्या है? T three and T four है। मेटामॉर्फोसिस के दौरान तीन स्टेज होती है। एक तो प्री मेटामॉर्फोसिस होती है, ये मेटामॉर्फोसिस शुरू होने के पहले की स्टेज है, और प्रे-, प्रो मेटामॉर्फोसिस होती है, ये मेटामॉर्फोसिस स्टार्ट हो, होते ही उसके बाद की स्टेज है, और जब मेटामॉर्फोसिस क्लाइमैक्स पे पहुंचता है तो मेटामॉर्फिक क्लाइमैक्स स्टेज होती है। तो प्री मेटामॉर्फोसिस में क्या होता है, जब लार्वा फैच होता है तो उस टाइम हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी का डेवलपमेंट नहीं होता, उनमें पु-, पुअर डेवलपमेंट होता है और उनमें जो लिंक होता है वो भी क्या होता है, पुअर होता है। तो उस टाइम प्रोलैक्टिन का सिक्रेशन क्या होता है, ज़्यादा होता है। प्री मेटामॉर्फोसिस मतलब मेटामॉर्फोसिस इनिशिएट होता है उससे पहले की स्टेज है प्री मेटामॉर्फोसिस। इस टाइम क्या होता है, प्रोलैक्टिन का सिक्रेशन ज़्यादा होता है और टी थ्री और टी फोर का सिक्रेशन क्या होता है, कम होता है। तो प्रोलैक्टिन क्या करता है, ग्रोथ को अलाउ करता है, ग्रोथ में हेल्प करता है। तो उसमें क्या होता है, जो लार्वा होता है उसकी ग्रोथ होती है और उसमें जो लिम्स होते हैं उनका डेवलपमेंट शुरू हो जाता है। Limb rudiments receive thyroid hormone and start leg growth. यहाँ पे क्या होता है, जो लिम्ब होते हैं उनमें डेवलपमेंट होता है। नेक्स्ट होती है प्रो मेटामॉर्फोसिस स्टेज। यहाँ पे क्या होता है, मेटामॉर्फोसिस का इनिशिएशन हो जाता है।
जब लार्वा थोड़ा डेवलप हो जाता है तो उसका जो हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी होता है वो वेल डेवलप्ड हो जाता है उनमें, और जो लिंक होता है वो भी क्या हो जाता है, वेल डेवलप्ड हो जाता है। उसकी वजह से टी थ्री और टी फोर अभी अपन ने देखा था एनवायरनमेंट के क्यूज से हाइपोथैलेमस एक्टिवेट होता है, वो पिट्यूटरी को एक्टिवेट करता है, पिट्यूटरी फिर टी एस एच रिलीज़ करती है और टी थ्री और टी फोर का क्या होता है, सिक्रेशन होता है। और टी थ्री और टी फोर की प्रेजेंस में क्या होता है, जो टेल होती है लार्वा में वो रीअब्जॉर्ब हो जाती है। अपन ने भी पीछे देखा था जो जो एनाटॉमिकल चेंज हो रहे थे उनमें क्या हो रहा था, जो टेल थी वो रीअब्जॉर्ब हो जाती है। तो टेल रीअब्जॉर्ब किसकी प्रेजेंस में होती है, थायराइड हार्मोन की प्रेजेंस में होती है, थायरो-, थायरॉक्सिन या thyroid hormone T three T four की प्रेजेंस में। और यहाँ पे टेल रीअब्जॉर्ब हो जाती है और इंटेस्टाइन क्या हो जाता है, शॉर्ट हो जाता है। और प्रोलैक्टिन का अमाउंट यहाँ पे क्या होता है, कम होता है। और यहाँ पे उसके कॉन्ट्ररी टी थ्री और टी फोर का अमाउंट होता है वो इंक्रीज़ होता है और इससे मेटामॉर्फोसिस का इनिशिएशन हो जाता है। और जब मेटामॉर्फोसिस क्लाइमैक्स पे होता है, अपनी हाईएस्ट लेवल पे होता है, उस टाइम क्या होता है, नेगेटिव फीडबैक के थ्रू टी थ्री और टी फोर का जो सिक्रेशन होता है वो कम हो जाता है और प्रोलैक्टिन का सिक्रेशन थोड़ी देर के लिए ज़्यादा होता है, फिर क्या हो जाता है, कम हो जाता है और यहाँ पे मेटामॉर्फोसिस कंप्लीट हो जाती है। यूरोडेल्स में मेटामॉर्फोसिस की बात करें तो इनमें जो टेल होती है वो रिटेन रहती है, मतलब यहाँ पे जो टेल होती है वो रीअब्जॉर्ब नहीं होती, वो अडल्ट स्टेज में भी प्रेजेंट होती है। टेल इज़ रिटेन और सिर्फ जो फिन फोल्ड होते हैं वो क्या होते हैं, डिसअपियर होते हैं, वो ही डिजॉल्व होते हैं। और जो ब्रैंकियल एपरेटस होता है वो रिड्यूस हो जाता है और एक्सटर्नल गिल होते हैं वो रीअब्जॉर्ब हो जाते हैं, गिल क्लेफ्ट होते हैं वो बंद हो जाते हैं। और इनका जो विसरल स्केलेटन होता है वो मेटामॉर्फोसिस के दौरान ग्रेटली रिड्यूस हो जाता है। हेड का जो शेप होता है वो अडल्ट में और ज़्यादा ओवल हो जाता है। इनकी स्किन जो होती है अडल्ट में कॉर्निफाइड हो जाती है और उसमें ग्लैंडुलर हो जाती है और ग्लैंड्स का डेवलपमेंट हो जाता, हो जाता है। एक्सोलीट की बात करें तो एक्सोलीट कभी भी टेरेस्ट्रियल अडल्ट में डेवलप नहीं होते, उनमें पीडोमॉर्फोसिस होती है, मतलब जो लार्वा होता है वो कभी भी टेरेस्ट्रियल अडल्ट में डेवलप नहीं होता। न्यूट्स की बात करें तो न्यूट्स में ट्रू मेटामॉर्फोसिस एब्सेंट होता है। न्यूट का जो लार्वा होता है वो कार्निवोरस होता है और यहाँ पे अडल्ट भी क्या होता है, कार्निवोरस होता है। तो newt larva already feed as predator and continue as adult stage. तो यहाँ पे लार्वा होगा वो भी क्या होगा, कार्निवोरस होगा और अडल्ट भी क्या होगा, कार्निवोरस होगा। और यहाँ पे जो वाटर फेज होती है उनमें अडेप्टेशन के लिए प्रोलैक्टिन हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है और लैंड फेज के लिए थायरॉक्सिन हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है। सिसिलियंस की बात करें तो जो इक्थियोफिस होता है उनमें जो लार्वा होते हैं वो एक्वेटिक होते हैं और अडल्ट होते हैं वो फोसोरियल होते हैं। और इनमें लार्वा से अडल्ट में मेटामॉर्फोसिस के दौरान जो सेंस ऑर्गन होते हैं, लेटरल लाइंस होते हैं, उनका लॉस हो जाता है। और टेरिस, टेरेसोमाटा की बात करें तो इनमें जो लार्वा होगा वो भी फोसोरियल होगा और जो अडल्ट होंगे वो भी फोसोरियल होंगे, मतलब ये अपनी थ्रू आउट लाइफ में फोसोरियल ही होंगे।